वर्तमान में कौन क्या है, करंट अफेयर का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं, अच्छे लेवल के लिए हैं, वही क्वेश्चन लिए हैं जो क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। फ्रेंड्स ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा सभी एग्जाम के लिए, क्योंकि इस टॉपिक से डायरेक्टली दो क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एएआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए अरविंद सिंह। अरविंद सिंह को एएआई का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है एएआई। एएआई का फुल फॉर्म होता है airports authority of India. Hindi में फुल फॉर्म होता है भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण। एएआई की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे, आपको याद रखना है 1 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को स्थापना हुई थी एएआई के। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि एएआई का मुख्यालय कहां पर है, तो फ्रेंड्स एएआई का मुख्यालय है नई दिल्ली शहर में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और मैंने आपको बताया जो नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं अरविंद सिंह नियुक्त हुए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, इसरो के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? सही आंसर है ऑप्शन ए के सिवन। के सिवन वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है इसरो। इसरो का फुल फॉर्म होता है Indian space research organisation. Hindi में फुल फॉर्म होता है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। आपसे पूछा जाता है कि इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है, तो फ्रेंड्स इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु शहर में है। यहाँ पे लिख देता हूँ, इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु शहर में है और बेंगलुरु कर्नाटक राज्य में है। ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ कर्नाटक राज्य में है बेंगलुरु शहर, जहां पर इसरो का मुख्यालय है। आपसे पूछा जाता है कि इसरो की स्थापना कब हुई थी, तो फ्रेंड्स इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को। 15 अगस्त 1969 को इसरो की स्थापना हुई थी। आपसे एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसरो के संस्थापक किनको माना जाता है, तो सही आंसर है इसरो के संस्थापक हैं विक्रम साराभाई। विक्रम साराभाई इसरो के संस्थापक हैं। और मैंने आपको बताया वर्तमान में अध्यक्ष हैं के सिवन। फ्रेंड्स आपने ना एक जगह का नाम सुना होगा, श्री हरिकोटा स्पेस सेंटर। श्री हरिकोटा में सतीश धवन स्पेस सेंटर है। आपसे पूछा जाता है कि किस राज्य में है, तो फ्रेंड्स आपका आंसर होगा सतीश धवन स्पेस सेंटर आंध्र प्रदेश राज्य में है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी रजनीश कुमार। रजनीश कुमार को भारतीय बैंक संघ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स ये रजनीश कुमार जो हैं प्रेजेंट में एसबीआई बैंक के भी अध्यक्ष हैं। ठीक है, एसबीआई यानी भारतीय स्टेट बैंक के भी अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
एनएचएआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर इसका option D Sukhbir Singh Sandhu. Sukhbir Singh Sandhu NHAI के नए अध्यक्ष नियुक्त किए किए गए हैं। तो फ्रेंड्स ये नाम आपने याद रखना है, सुखबीर सिंह सिंधु। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है एनएचएआई। एनएचएआई का फुल फॉर्म होता है national highways authority of India. Hindi में फुल फॉर्म होता है भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। आपसे पूछा जाता है कि एनएचएआई का मुख्यालय कहाँ पर है? एनएचएआई का मुख्यालय है नई दिल्ली शहर में। और मैंने आपको बताया सुखबीर सिंह सिंधु नए अध्यक्ष बने हैं एनएचएआई के। फ्रेंड्स मैं आपको बताऊँ तो इस वीडियो में मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट 30 क्वेश्चन करवाऊंगा। जब आपके 30 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे एक बार फिर से रिवीजन भी करवा दूंगा। और उसके बाद फ्रेंड्स आपकी नॉलेज चेक करने के लिए मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट भी रखा है। फ्रेंड्स ये सबसे बेहतरीन तरीका होता है कि पहले आप पढ़ो, उसके बाद रिवीजन करो और उसके बाद टेस्ट दे दो। तो मैं आपको उसी बेहतरीन तरीके से पढ़ा रहा हूँ और मैं आपको इतनी शॉर्ट देता हूँ कि पूरा वीडियो देखने के बाद एक एक क्वेश्चन आपको इसी टिप, इसी वीडियो में याद होने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के नई प्रमुख कौन बनी है? सही आंसर इसका option A Kristalina Georgieva. Kristalina Georgieva को आईएमएफ का नया प्रमुख बनाया गया है। फ्रेंड्स आईएमएफ का फुल फॉर्म होता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है इसका इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। आपसे पूछा जाता है एग्जाम में कि आईएमएफ जाता है कि आईएमएफ का मुख्यालय कहां पर है, यानी हेडक्वार्टर कहां पर है। तो फ्रेंड्स अमेरिका देश की जो राजधानी है वाशिंगटन डीसी, यहां पर लिख देता हूं वाशिंगटन डीसी में आईएमएफ का मुख्यालय है, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पे ना वाशिंगटन डीसी के साथ एक शब्द आता है, एक वर्ड आता है डीसी। डीसी का फुल फॉर्म होता है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, ये आपने याद रखना है। डीसी का full form district of Columbia होता है और वाशिंगटन डीसी में आईएमएफ का हेडक्वार्टर है। और मैंने आपको बताया क्रिस्टलिना जॉर्जिया नई प्रमुख बनी, यानी नई अध्यक्ष बनी है आईएमएफ की। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? सही आंसर इसका option A Shaktikanta Das. Shaktikanta Das R RBI के वर्तमान में गवर्नर है। फ्रेंड्स यहाँ पे आरबीआई आया है। आरबीआई का फुल फॉर्म होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और हिंदी में फुल फॉर्म होता है भारतीय रिजर्व बैंक। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? आरबीआई की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 में। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि आरबीआई की स्थापना जो हुई थी वो किस एक्ट से हुई थी? तो आपका आंसर होगा reserve bank of India act 1934 से आरबीआई की स्थापना हुई थी। और आरबीआई का मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर जो है मुंबई शहर में है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और मैंने आपको बताया आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर है शक्तिकांत दास, आपने ये नाम याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। फ्रेंड, इसके बाद जो मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में याद होने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, हमारे देश के नए गृह सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है अजय भल्ला। अजय भल्ला हमारे देश के नए गृह सचिव नियुक्त हुए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और आप सभी को पता है कि वर्तमान में हमारे देश के जो गृह मंत्री हैं वो अमित शाह हैं, ठीक है, और नए गृह सचिव नियुक्त हुए हैं अजय भल्ला। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हमारे देश के रक्षा सचिव कौन है? सही आंसर है ऑप्शन डी अजय कुमार। अजय कुमार हमारे देश के रक्षा सचिव हैं, ये नाम आपने याद रखना है, रक्षा सचिव है अजय कुमार। और हमारे देश के जो वर्तमान में यानी प्रेजेंट में रक्षा मंत्री हैं वो है राजनाथ सिंह। राजनाथ सिंह वर्तमान में हमारे देश के रक्षा मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है option A Sourav Ganguly. Sourav Ganguly BCCI के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्ड आया है बीसीसीआई, आपको बीसीसीआई का फुल फॉर्म पता होना चाहिए। बीसीसीआई का फुल फॉर्म होता है board of control for cricket in India. जैसे फ्रेंड्स पूरे वर्ल्ड में जो क्रिकेट मैच होता है उसे आईसीसी रेगुलेट करता है, और पूरे वर्ल्ड में जो फुटबॉल के मैच होते हैं उसे फीफा रेगुलेट करता है। वैसे ही इंडिया में जो क्रिकेट मैचेस होते हैं उसे बीसीसीआई रेगुलेट करता है, ठीक है। बीसीसीआई का फुल फॉर्म मैंने आपको बताया, board of control for cricket in India. Hindi में फुल फॉर्म होता है भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड। बीसीसीआई की स्थापना हुई थी 1928 में। बीसीसीआई का मुख्यालय है मुंबई शहर में। यहाँ पे लिखता हूँ बीसीसीआई का मुख्यालय मुंबई शहर में, यानी हेडक्वार्टर मुंबई में है। और मैंने आपको बताया सौरव गांगुली बीसीसीआई के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? सही आंसर है option A Sharad Arvind Bobde. Sharad Arvind Bobde Bharat के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं, या आप बोलो forty seventh chief justice of India बने हैं शरद अरविंद बोबडे। शरद अरविंद बोबडे से पहले भारत के जो छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश थे वो रंजन गोगोई थे, ठीक है, लेकिन जो नए बने हैं शरद अरविंद बोबडे बने हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बीसीसीआई के नए सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी जय शाह। जय शाह को बीसीसीआई का नया सचिव नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स बीसीसीआई के बारे में पूरी जानकारी मैं आपको ऊपर वाले क्वेश्चन में दे चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हमारे देश के केंद्रीय कानून सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए अनूप कुमार मेहंदीरत्ता। अनूप कुमार मेहंदीरत्ता को हमारे देश के केंद्रीय कानून सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हमारे देश के हमारे देश के नए कैबिनेट सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन सी राजीव गौबा। राजीव गौबा हमारे देश के नए कैबिनेट सचिव के रूप में नियुक्त हुए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने नाम याद रखना है राजीव गौबा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। UIDAI के नए सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन डी पंकज कुमार। पंकज कुमार को UIDAI का नया सचिव नियुक्त किया गया है। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स ये जो UIDAI है, ये जो हमारे आधार कार्ड बनते हैं ये UIDAI ही बनाता है और मैं तो ये यही ये मतलब यही संस्थान है जो कि आधार कार्ड को रेगुलेट करता है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्ड आया है UIDAI, इसका फुल फॉर्म होता है unique identification authority of India. फिर से बता देता हूँ, unique identification authority of India UIDAI का फुल फॉर्म होता है। हिंदी में फुल फॉर्म होता है इसका भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण। फिर से बता देता हूँ, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण UIDAI का फुल फॉर्म होता है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और आपको ये ध्यान रखना है जो नए सीईओ नियुक्त हुए हैं वो पंकज कुमार नियुक्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, ssc के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी बृजराज शर्मा। बृजराज शर्मा को ssc का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स बृजराज शर्मा से पहले असीम खुराना थे, लेकिन असीम खुराना के ऊपर काफ़ी ज़्यादा करप्शन के चार्जेस आ रहे थे, इसलिए फ्रेंड्स अब जो नए बनाए गए हैं वो बृजराज शर्मा को बनाए गए हैं। फ्रेंड्स ssc वही संस्थान है जितने भी एग्जाम कंडक्ट होते हैं ssc, cgl, CPO, mts, chsl, वो ssc ही कंडक्ट करवाता है। ये इसी उसी ssc की बात हो रही है और इसके अध्यक्ष बने हैं बृजराज शर्मा। ssc का फुल फॉर्म होता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, हिंदी में होता है कर्मचारी चयन आयोग और ssc का मुख्यालय है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राज्यसभा के महासचिव कौन है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी देश दीपक वर्मा। देश दीपक वर्मा राज्यसभा के महासचिव हैं। अपने नाम याद रखना है, देश दीपक वर्मा राज्यसभा के महासचिव हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, पंजाब नेशनल बैंक यानी पीएनबी के नए प्रबंध निदेशक यानी एमडी और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी मल्लिकार्जुन राव। मल्लिकार्जुन राव को पंजाब नेशनल बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स पीएनबी बैंक का फुल फॉर्म तो मैंने आपको बता दिया, आपसे ना एग्जाम में कभी कभी इसकी स्थापना पूछी जाती है। तो फ्रेंड्स पीएनबी की स्थापना हुई थी उन्नीस मई अठारह सौ चौरानवे को, ठीक है, 1894 यानी 19 मई 1894 को पीएनबी की स्थापना हुई थी। फ्रेंड्स आपसे ना एग्जाम में पीएनबी के अध्यक्ष का नाम पूछा जाता है। फ्रेंड्स पीएनबी के जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में उनका नाम है सुनील मेहता। यहाँ पर लिख देता हूँ सुनील मेहता वर्तमान में अध्यक्ष हैं पीएनबी के। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे पीएनबी की बात हो गई और पीएनबी का जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एनएसजी के नए महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर इसका option option C Anup Kumar. Anup Kumar को एनएसजी का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है एनएसजी। एनएसजी का फुल फॉर्म होता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, हिंदी में फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड। और एनएसजी का मुख्यालय है नई दिल्ली में, ठीक है। और मैंने आपको बताया महानिदेशक कौन बने हैं, अनूप कुमार बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एसबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? सही आंसर इसका option A Rajnish Kumar. Rajnish Kumar SBI bank के वर्तमान में, में गवर्नर हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है एसबीआई। एसबीआई का फुल फॉर्म होता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और हिंदी में फुल फॉर्म होता है भारतीय स्टेट बैंक, ठीक है। और एसबीआई का जो मुख्यालय है वो मुंबई शहर में है, यह आपने ध्यान रखना है। और मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया था कि पीएनबी का नई दिल्ली में है, ठीक है। और रजनीश कुमार वर्तमान में गवर्नर है एसबीआई बैंक के। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पीआईबी के नए महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर इसका option B K S Dhatwalia. K S Dhatwalia को पीआईबी का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है पीआईबी। पीआईबी का फुल फॉर्म होता है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, ठीक है। यह नाम फुल फॉर्म आपने याद रखना है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो पीआईबी का फुल फॉर्म होता है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है, ठीक है। और के एस धतवालिया को नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, राज्यसभा के विपक्ष के नेता कौन है? सही आंसर है option A Ghulam Nabi Azad. Ghulam Nabi Azad present में राज्यसभा के विपक्ष के नेता है। फ्रेंड्स जो हमारा संसद है उसके तीन हिस्से होते हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति, ठीक है। तो फ्रेंड्स जो नीचे वाला जो होता है ना हिस्सा, उसको जो नीचे वाला होता है वो होता है लोकसभा, ऊपर वाला होता है राज्यसभा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, वर्तमान में महिला आयोग की अध्यक्ष कौन बनी है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए रेखा शर्मा। रेखा शर्मा जो है ये वर्तमान में महिला आयोग की अध्यक्ष बनी है। ये नाम आपने याद रखना है, रेखा शर्मा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, लोकसभा के महासचिव कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन डी स्नेहलता श्रीवास्तव। स्नेहलता श्रीवास्तव को लोकसभा का महासचिव नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए अजीत डोभाल। अजीत डोभाल वर्तमान में हमारे देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सुरक्षा सलाहकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, एलआईसी के नए चेयरमैन किनको नियुक्त किया गया है? सही आंसर है option B M R Kumar. L M R Kumar को एलआईसी का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स एलआईसी एलआईसी जो जो भी हम इंश्योरेंस करवाते हैं ये उसी का नाम है, उसी कंपनी का नाम है एलआईसी, ठीक है। एलआईसी का फुल फॉर्म होता है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, हिंदी में फुल फॉर्म होता है भारतीय जीवन बीमा निगम। एलआईसी का मुख्यालय है मुंबई में, ठीक है। अभी हाल ही में जो एग्जाम हुआ था railway का, उसमें पूछा गया था एलआईसी का मुख्यालय मुंबई में है। और मैंने आपको बताया वर्तमान में अध्यक्ष है एम आर कुमार।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हमारे देश के हमारे देश के महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल कौन है? सही आंसर है ऑप्शन सी के के वेणुगोपाल। के के वेणुगोपाल हमारे देश के महान्यायवादी या आप बोलो अटॉर्नी जनरल हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, के बाद रिवीजन करवाऊंगा, उसके बाद टेस्ट भी रखा है, पूरा वीडियो आप जरूर देखना, एग्जाम के आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आने वाले हैं। हमारे देश के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम हमारे देश के मुख्य आर्थिक सलाहकार बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। रसायन रसायन और उर्वरक मंत्री किनको नियुक्त किया गया है? सही आंसर है इसका option A DV Sadananda Gowda. DV Sadananda Gowda को रसायन और उर्वरक मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है हमारे देश के। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। देश के हमारे देश के चौदहवें वित्त आयोग 2015 से 2020 तक के अध्यक्ष कौन है? सही आंसर है इसका option A doctor Y V Reddy. Doctor Y V Reddy हमारे देश के चौदहवें वित्त आयोग 2015 से 2020 के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हमारे देश के पंद्रहवें वित्त आयोग 2020 से 2025 के अध्यक्ष कौन होंगे? सही आंसर इसका option D N K Singh. N K Singh जो है ये पंद्रहवें वित्त आयोग जो है 2020 से 2025 के अध्यक्ष होंगे। फ्रेंड्स ये दोनों क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। राष्ट्रीय जांच एजेंसी, जिसका फुल फॉर्म होता है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और हिंदी में फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय जांच एजेंसी, इसके अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है option D Y C Modi. Y C Modi को नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है राष्ट्रीय जांच एजेंसी का यानी एनआईए का। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड, जिसका फुल फॉर्म, जिसको सेबी भी कहते हैं, के अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है इसका option D Ajay Tyagi. Ajay Tyagi को भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड, जिसे कि सेबी भी बोलते हैं, के अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। एग्जाम इंग्लिश में इसका फुल फॉर्म होता है security exchange board of India, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पे ना ये जो सेबी है, भारत में जो शेयर मार्केट्स होते हैं, ठीक है, शेयर मार्केट जैसे एनएससी हो गया, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, या बीएसई हो गया, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, इसको रेगुलेट करता है, ठीक है। जैसे बैंकों को जो रेगुलेट करता है वो आरबीआई करता है, वैसे फ्रेंड्स ये जो एनएससी है, बीएसई है, जो स्टॉक एक्सचेंज जो है इंडिया के, उसे सेबी रेगुलेट करता है और इसका मुख्यालय फ्रेंड्स मुंबई शहर में है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन ए मुश्ताक अहमद। मुश्ताक अहमद को हॉकी इंडिया का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। वर्तमान में हमारे देश के गृह मंत्री कौन हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी अमित शाह। अमित शाह वर्तमान में हमारे देश के गृह मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। वर्तमान में हमारे देश के रक्षा मंत्री कौन है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी राजनाथ सिंह। राजनाथ सिंह वर्तमान में हमारे देश के रक्षा मंत्री हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं और ये हमारा आखिरी क्वेश्चन होगा इस वीडियो का। इसके बाद मैंने आपके लिए इन सभी क्वेश्चन का रिवीजन रखा है, ठीक है। वर्तमान में हमारे देश के वित्त मंत्री कौन है? सही आंसर है ऑप्शन डी निर्मला सीतारमन हमारे देश की वर्तमान में वित्त मंत्री हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 36 क्वेश्चन करवाए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे इसी वीडियो में। अब मैं आपको फ्रेंड्स इन सभी क्वेश्चन का रिवीजन करवाने वाला हूँ। फ्रेंड्स ये सबसे बेहतरीन तरीका होता है कि पढ़ने के बाद एक बार आप उनको रिवीजन कर लो, ठीक है। रिवीजन करने के बाद आपके लिए दस क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट भी रखा है फ्रेंड्स। टेस्ट आप जरूर अटैम्प्ट करना, इससे पता लगेगा कि कितने क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में याद हुए हैं, ठीक है। मेरा एक और चैनल है मैथ्स का, रीजनिंग का, इंग्लिश का, करंट अफेयर का, Ravi study I Q G K two point zero, two point zero, ठीक है। इसे आपने सर्च करना है यूट्यूब पे, इसे भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। आप मुझे टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो Ravi study I Q G के नाम से। पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाया करेगा, इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रिवीजन फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एएआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है अरविंद सिंह। इसरो के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? आंसर है के सिवन। भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है रजनीश कुमार। एनएचएआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है सुखबीर सिंह संधू। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के नई प्रमुख कौन बनी है? आंसर है क्रिस्टालिना जॉर्जिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? सही आंसर है शक्तिकांत दास। अगला क्वेश्चन है, हमारे देश के नए गृह सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है अजय भल्ला। हमारे देश के रक्षा सचिव कौन है? आंसर है अजय कुमार। बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है सौरव गांगुली। भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? आंसर है शरद अरविंद बोबडे। बीसीसीआई के नए सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है जय शाह। हमारे देश के केंद्रीय कानून सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है अनूप कुमार मेहंदीरत्ता। हमारे देश के नए कैबिनेट सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है राजीव गौबा। यूआईडीएआई के नए सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है पंकज कुमार। ssc के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है बृजराज शर्मा। राज्यसभा के महासचिव कौन है? आंसर है Desh Deepak Verma. Punjab national bank PNB के नए प्रबंध निदेशक एमडी और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है मल्लिकार्जुन राव। एनएसजी के नए महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है अनूप कुमार। एसबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? आंसर है रजनीश कुमार। पीआईबी के नए महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है के एस धतवालिया। क्वेश्चन है हमारा, राज्यसभा के विपक्ष के नेता कौन है? आंसर है गुलाम नबी आजाद। वर्तमान में महिला आयोग के अध्यक्ष कौन बनी है? आंसर है रेखा शर्मा। लोकसभा के महासचिव कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है स्नेहलता श्रीवास्तव।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? आंसर है अजीत डोभाल। एलआईसी के नए चेयरमैन किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है एम आर कुमार। हमारे देश के महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल कौन है? आंसर है के के वेणुगोपाल। हमारे देश के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? आंसर है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। रसायन और उर्वरक मंत्री किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है डीवी सदानंद गौड़ा। देश के चौदहवें वित्त आयोग 2015 से 20 के अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है why we Reddy. हमारे देश के पंद्रहवें वित्त आयोग 2020 से 2025 के अध्यक्ष कौन होंगे? आंसर है एन के सिंह। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है वाईसी मोदी। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है अजय त्यागी। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है मुश्ताक अहमद। वर्तमान में हमारे देश के गृह मंत्री कौन है? आंसर है अमित शाह। वर्तमान में हमारे देश के रक्षा मंत्री कौन है? आंसर है राजनाथ सिंह। आखिरी क्वेश्चन है रिवीजन का, इसके बाद मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट रखा है। वर्तमान में हमारे देश के गृह मंत्री कौन है? आंसर है निर्मला सीतारमन। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 35 क्वेश्चन करवाए, उसके बाद 35 क्वेश्चन मैंने आपको रिवीजन भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे इसी वीडियो में। अब मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट रखा है। फ्रेंड्स, ये टेस्ट बहुत ही अलग तरीके का है। सही जवाब जो होगा सिर्फ आपने अपने दिमाग में सोचना है और कमेंट करके सिर्फ आपने मुझे अपना स्कोर बताना है कि दस में से आपका स्कोर कितना रहा है और वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने ये भी जरूर मेंशन करना है, ठीक है, कमेंट में। तो चलिए फ्रेंड्स हम स्टार्ट करते हैं टेस्ट। टेस्ट के लिए आपको all the best. First question है हमारा, एएआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? चार ऑप्शंस आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं। सही जवाब आपने अपने दिमाग में सोचना है और अपना स्कोर जरूर बताना है। इसरो के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? एनएचआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। सही जवाब आपने अपने दिमाग में सोचना है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की नई प्रमुख कौन बनी है? आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? हमारे देश के नए गृह सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? चार ऑप्शंस हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। हमारे देश के रक्षा सचिव कौन है? चार ऑप्शंस हैं आपके पास।
बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? आखिरी क्वेश्चन है टेस्ट का हमारा, भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? सही जवाब आपने अपने दिमाग में सोचना और अपना स्कोर ज़रूर बताना है कि 10 में से आपका स्कोर कितना रहा है, वीडियो कैसी लगी आपने ये भी ज़रूर बताना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, कम से कम 10 फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिए ताकि फ्रेंड्स और भी जो स्टूडेंट हैं उनको भी इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल सके। फ्रेंड्स अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो तो फ्रेंड्स आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आपके फ़ोन पर मिलती रहे। मेरा एक और चैनल है मैथ्स का, रीजनिंग का, इंग्लिश का और करंट अफेयर का, उसे भी आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल का नाम जैसे ये वाला है रवि स्टडी I Q G के, इसके आगे सिर्फ आपने 2.0 लगा के सर्च करना है, इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। मैथ्स बहुत ही एक्सपर्ट लेवल का पढ़ाया गया है। आप किसी भी वीडियो की पीडीएफ जो है मेरे टेलीग्राम पे ले सकते हो। टेलीग्राम चैनल का नाम है Ravi study I Q G K। आप मुझे फेसबुक पे, मेरा फेसबुक पेज है, इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो Ravi study I Q G K। Next video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। फ्रेंड्स मैं आपको इतनी शॉर्ट ही देता हूँ कि अगर आप मैथ्स मुझसे पढ़ोगे ना आपको दिल्ली जाने की जरूरत पड़ेगी, ना ही कोई पेड कोर्सेज लेने की जरूरत पड़ेगी, ना ही कोई कोचिंग सेंटर जाने की जरूरत करेगी। और फ्रेंड्स कम से कम 10 फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.